जहीं दोस्तों, चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है, मेरा नाम कुल्दीप सिंग है, So, finally, UPSC Prelims 2022 के लिए हमारे पास सिर्फ 10 से 12 दिन ही रह गए हैं, और मैं जानता हूँ, आप लोग काफी अच्छे से त्यारी करके बैठे हैं, और काफी जादा high tension period आप लोगों के लिए चल रहा है, especially जो candidate बहुत seriously prepare कर रहे हैं, तो इस time पे आप current affairs revise कर रहे होंगे, आप अपना GS का module revise कर रहे होंगे, आप अगर हो सके तो MCQs भी attempt कर रहे होंगे, test series दे रहे होंगे, So, I can understand कि आपने एक strategy बनाया हुआ है, और पूरे साल आप strategy के उपर focus करके इस paper को देना चाहते हैं guys, but एक बहुत important aspect है इस paper का prelims examination specially का, कि आपको paper किस सरा से attempt करना है, देखे guys बहुत सारे students ऐसे होते हैं, जो कि seriously अच्छा पढ़ाई करते हैं, सारा कुछ बढ़िया पढ़ा होता है, बट paper में जो है 2 या 3 marks से prelims से बहार आ जाते हैं, ऐसा क्या issue है उन लोग के बास, क्या problem है, सबको same पढ़ा हुआ है, अपना test series भी दी हुई है, but what is the thing, the thing is कि आप paper attempt कैसे कर रहे हैं, ये बहुत matter करने वाला है, आज की session में लोग यही बात करेंगे, कि आप किस सरा से paper को attempt करो, और किस सरा से आप अपना prelims जो है, उसे सुनिश्चित कर सकते हैं, सो चलिए guys, start करते हैं, without further ado, again, हमारी application को download जोरू करिए, बहुत सरा paido free content यहाँ पर पढ़ा हुआ है, आपको UPSC की त्यारी में help करने वाला है, अगर आप हमारे साथ बैट के त्यारी करना चाहते हैं, तो 2023 के अगले साल के अगले साल के बैज है अलरडी चल रहे हैं guys, ठीके जी, तो चलिए, इस चीज़ के उपर हम properly बात करते हैं, कि भाई क्या strategy होने चाहिए आपके जबाब question paper को attempt करो, क्योंकि वह बहुत important है, जैसे मैंने आपको बताया, अगें पहले हम लोग देख ले थे cut-off क्या चली है, पिछले 3 साल की cut-offs क्या चल रहे हैं हम लोग की, आप देखो कि CSP जो 2019 है, आपका 2019 वाला उसमें 98 के आसपास में गई थी, जनरल की cut-off बतारा हूं मैं आप लोग को 2020 में जो around 92 के आसपास में थी, और 21 में expected जो cut-off हम लोग बोल रहे हैं, वो 90 to 93 के आसपास में रहने वाली है, तो आप यहाँ पे देख पा रहे हो कि not even 50% के आसपास में जो है, आपको यहाँ पे number लेने हैं अपने GS paper में, और अगर आप यह कर पाऊगे, तो आप around 100 के आसपास में रह पाऊगे, तो आप जो अपना paper को like qualify कर पा रहे हो, ठीके जी, तो इसी चीज़ को हम लोग base मान के चलेंगे, थोड़ा साम strategy को उसको और wide करेंगे, और हम लोग देखेंगे कि किस तरह से आपको question paper attempt करना है, यहाँ पे एक बहुत important चीज़ है कि मैंने already किस तरह के questions आ रहे हैं, किस तरह के questions के type आ रहे हैं, उसके ओपर मैंने एक video किया हुआ है, i button में आ रहा होगा, आप उसको जरूर देखिए, क्योंकि उससे हमें पता चलता है कि किस तरह question पूछन देखने को मिल रहे हैं UPSC में, आपको मैंने यह chart बताया था, पिछले तीन सालों में इस तरह question देखने को मिल रहे हैं, जिसमें से one-liner question जो around 40-45 के आस-पास में one-liner questions है, then two-liner questions है, then three-liner questions, almost 25-30, three-liner questions या three-statement questions आपको देखने को मिल रहे हैं, ठीक है, so यह मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि जब भी आप paper को attempt करोगे, तो यह जो question है, पहले और दूसरा जो type है, मैंने fact attack type होता है, या फिर double-trouble type होता है, यह question जो है comparatively जल्दी attempt हो जाते हैं, because यहां पे आपको या то paper आता हो, या question आता होता है, या नहीं आता होता, 50-50 या तो कहार पीफटी रह जाते हो, ठीक है, यह जल्दी attempt हो जाते हैं, बट यह question के बाद 3 के बाद, इन question में comparatively time आपका ज़हादा लगता है, बाई पेपर में बैट के करना क्या है पेपर में आपका जब आप पेपर में बैट रहे हो पेपर आपने खोलने से पहले आपका एक आइडियल दिमाग में स्कोर क्या होना चाहिए एक आइडियल दिमाग में अटेम्ट क्या होना चाहिए क्योंकि इसी अटेम्ट के बेसिस प difficult आया है कितना easy आया है आप देखरों जैसे मैंने पिछे cutoff बताई तो 90-95 like 100 के नीचे-नीचे cutoff रह रही है बट still हम लोग यह नहीं सोच के चलेंगे हमें सिर्फ 100 marks लेने हैं हम लोग को यह सोच के चलना है कि हम लोग at least cutoff से 5-6 marks उपर रहें ताकि हम लोग easily अपना tension free होके mains की त्यारी कर सकें तो उसके लिए हम लोगों क्या करना है average 108 से लिए 110-120 के बीच में आपने को score रखना है तो इसको पाने के लिए आपका जो ideal questions का attempt होना चाहिए वो कितना होगा राउंड 70-75-80 questions होगा ठीक है मैं यहाँ पर उस candidate को लेगे चल रहा हूँ जिसने अच्छी त्यारी कर रहा है जिसको सारा GS पढ़ा हुआ है current office पढ़ा हुआ है means एक ideal student जो की त्यारी करके बैठा हुए और वो attempt कर रहा है ठीक है जी आप 70-75-80 questions आप attempt करोगे जिसमें से आपका average जो negative questions जो गलत होने वाले है आपके वो 12-15-18-20 के आसपास में रहने वाले है ठीक है जी यह आपका एक ideal attempt रहेगा क्यों थोड़ा सा हम लोग calculation जाते है तो हम लोग configuration कर लेते हैं like अगर आप यह कुछ सा सकלा हैं गलत करोगे तो अगर आप 12-15 गलत करते हुए लेके चलते हैं, letter से आपने 70 questions attempt किये हैं, letter से आपने 75 किये हैं, letter से आपने 80 किये हैं, 85 किये हैं, और letter से आपने यहाँ पे 65 questions attempt किये हैं, तो हम यह कुछ scenarios लेके चलते हैं, so 65 questions में आप मान के चलो, average आप 12 से 15 questions गलत करोगे, तो अगर आप 12 से 15 questions गलत करते हो, तो 50 आपके सही है और 15 आपके गलत हो गए तो आप यहाँ पर सीधे सीधे बाहर हो गए ठीक है जी 100 marks आपके आपका average यहाँ पर प्लस बने और around 10 marks यहाँ पर minus हो गए तो 90 में आगे तो यहाँ पर this is a danger mark है तो आप 65 में 15 नहीं कर सकते अगें यहाँ पर 55 10 भी कर लोगे बट यह बहुत जादा ideal score होगा कि सिर्फ आपने 65 में से सिर्फ 10 कोशिन गलत किये क्योंकि गलत होने के चांसे UPS में काफी रहते हैं आप देख रहोगे fact attack type के कोशिन काफी पूछा जा रहे है 40 45 के आसपास में तो यहाँ पर गलत होने के चांसे जादा रहते हैं ठीक है जी तो यह score लेना मुश्कि है 70 में भी हमने देखा तो यहाँ पर आपका 55 और 15 के आसपास में बना अपना score तो यहाँ पर आप देखोगे तो आपका average जो score है वो around like 110 around आपका 100 के आसपास में score बनेगा इसका तो यहाँ पर भी आप डेंजर मार्क में हो ठीक है थोड़ा बहुत डेंजर मार्क है आपका है यहाँ पर आप यहाँ पर यह कर सकते हों कि थोड़ा सा और अच्छा एक्यूरेट हो जितना जाद आपने अपने एक्यूरेस ही अच्छी है आपकी तो आप around 58 के आसपास में आ गये हो और यहाँ पर आपके 12 कोशिन गलत है तो थोड़ा उपर आ सकते हो बट स्टिल इट सा डेंजर मार्क काफी जादा जो है आपका डेंजरस मार्क है आप लोग के लिए ठीक है जी अब आते हैं हम लोग आइडियल सिचुएशन में आपकी यह है यह 75 तो 80 वाली सेम हम लोग रखते हैं around 60 के आसपास में आपके सही है 15 आपके यहाँ पर गलत हो गए है तो आपक 60 पर आपका क्या हो गया लेटर से आपने 60 कोशन अटेंट किये हैं और 20 भी गलत कर दिये हैं आपने यहाँ पर तब भी आपका ओवराल स्कोर जो है वो around 107 के आसपास में जा रहा है ठीक है जी अगर यहाँ पर आप 65 और 15 पर जाते हैं तो यह स्कोर आपका काफी जादा अ जाते हैं तो यहाँ पर 20 या फिर आप 25 के आसपास में भी गलत कर सकते हो ठीक है जी तो यहाँ पर अगर आप यह करोगे तो आपका स्कोर अगें जो है वो ही 100 के आसपास में आ जाएगा विच इस नॉट वेरी गुड तो यहाँ पर मेरा कहने का मतलब क्या है कि मैं इसको इस नंबर को justify कैसे कर रहा हूं वो it is purely based on calculations आपको जो है 65 attempt नहीं करके आने हैं आपको कम से कम कम से कम 70 या 75 या 80 के आसपास में attempt करने हैं और आपका ideal range has to be 75 to 80 ठीक है जी ध्यान से लिए इसको सोच के चलना है कि 75 से आपको question attempt करने हैं मैं उस student की बात कर रहा हूं जिसने अच 75 to 80 आप यहां पर attempt कर रहे हो और आप मान के चल रहे हो कि आपका negative जो है वो कहीं बेभी 12 से 15 से 18 के बीच में हो सकता है अगर यह भी होगा सारी range सारी हम लोग scenarios ले लेंगे तब भी तब भी आपका जो score है वो 100 से उपर रहेगा और 120 तक जा सकता है जो कि comparatively ठीक range है और आप paper जो expect कर सकते होगे यहां पर clear करोगे guys ठीक है जी आपका ideal attempt है और इस तरह से आपका होना चाहिए याद रखना है इसको ठीक है next हम लोग बात करते हैं after this हम लोग बात करेंगे किस तरह से paper को attempt करना है now attempt आपको paper करने है rounds में like मैं बोलता हूं कि at least आपको तीन rounds लेने है तीन बारी जो है paper को start से end तक देखना है और वहाँ पर paper attempt करना है like wave 1 एक पहली wave में आप attempt करोगे wave 2 में attempt करोगे और wave 3 यह तीन जो है आपके attempt यहां पर रहने वाले हैं guys ठीक है जी now इसके लिए क्या होगा सबसे जो पहला round है आपका यह बहुत ही crucial होगा आपका जब specially like आपका time start out हो गया आपने paper खोला और सबसे पहले आपने क्या करना है आपने एक एक करके सारे question देखने है 100 तक तक पर यहां पे question देखने नहीं है आपको वह question attempt करने हैं जिस पर आप 90 to 100% sure हो कि इसका answer तो यही है तो यही है तो यही है क्योंकि आपको 50-45 के आसपास मिल रहे है like double-trouble questions आपको जो है again 10 से 15 मिल रहे तो आपके 60-65 questions ऐसी होंगे जिसमें या तो आपको 50-50 होंगे या तो आता होगा तो बिल्कुल नहीं आता होगा 50-50 होंगे आप है न तो उन questions में आप क्या कर सकते हो उनको जल्दी-जल्दी कर सकते हो थोड़ा सा और आपके पास basically जब पहला wave करके हटोगे तो आराउंड सवा कर घंटे में वन आर 15 मिनट से पहले पहले आपका पहला wave हो जाना चाहिए और आप जो है सारे questions देख चुके होने चाहिए ठीके जी तो आप यह मत कंप्लेंड करोगी बहुत लेंती पेपर लेंती यादा इतने में होगा नहीं होगा आगर आपने यहाँ पर mcqs attempt किये आपने mock test attempt किये हैं तो I am sure आप एक गंटा 10 मिनट एक गंटा 15 मिनट के बीच में अपना पहला पूरा round जो है वो complete कर लोगे सारा paper एक बर ही देख लोगे तो यहाँ पर जैसे मैंने आपको बताया करना क्या है आपको यहाँ पर basically you will have to mark only those questions जो क कि आपने 90% to 100% sure हो कि यह बिल्कुल सही है ठीक है कि ने जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ कैसे करना इसकी मैं एक page निकालता लेगी 2021 का paper है इस paper का यह आप simple page देखो आप जब यह question देख रहे होंगे let us say पहला question आपने देखा पर्मा गल्चर फार्मिंग different from conventional farming किस सरा से हो answer सही है आपने इसको टिक लगा दिया एंड यहां पर आपने आपने omr sheet में इस 51 marks वाले में आपने जो है क्या किया आपने उसको ब्लैक कर दिया तो जैसे जैसे यह important है जैसे जैसे आपका paper हो रहा होगा वैसे वैसे ही आपको साथ में जो है वो गोले भरने है अगर नहीं भर होगे तो क्या होगा last में होच पॉच में क्या हो जाता है इधर उदर बच जाते गोले और फिर बाद में आखे बहुत पच्छताते बच्चे ठीक है यह बेफ़कूफी नहीं करनी है आपको साथ साथ में करना है ठीक है यह 100% शूर था देन उसके बाद आपने देखा अब यह पाम ओयल ट्री वाला यह कोशन पड़ा आपने अब आप इसमें कंफ्यूज होगे कि भाई इसका आंसर यह भी हो सकता है और यह भी हो सकता है ठीक है बट मिरको काफी साथा शौर है कि आंसर यह हो सकता है डी वन टो एंट त्री मैं 70% के आसपास में शौर हूँ ब लगा दिया इसको देन आगे बढ़ गए आप आपने देखा पाकेसानीज में क्या चीज है यह आपको यह भी पता है लेटस से सलाइन लेक्स इसका आंसर है तो आपने इसको भी टिक लगा दिया और इस पर आते हैं यह आपको पता चला यह वाला कोशन आपको बिलकुल ही नहीं पता है तो आपने all together skip कर दिया ठीक है जब आपने question देख लिए सारे तो आप नीचे लिखोगे कि आपने कितने question attempt करें एक दो तीन question आपने attempt करें यहां पर लिख देना आपने से करी होती तो 35-40 marks जो है 35-40 question वो अराम से कर लेता है 40-42 questions भी कर लेता है कि एक बरी 45 questions जो वेटरन्स होते है 40-45 questions भी निकाल लेते हैं ठीक है जी तो आपको calculate करने हैं इसके बाद आपने कितना कर लिए और आपने ideal calculation दिमाग में बनाई हुई है कि आपको around 75 के आसपास में score कर करना है average है तो 75 questions के आसपास में attempt करना है तो 35-40-45 यह आपने आसपास में कर लिया इस तरह से आप बनाते रहे ठीक है जो भी question आपको लग रहे है कि 75% है यह आपको doubtful है तो आपको इसको नहीं करना है और let us say इसमें भी आपको ऐसे है कि या तो इसका यह answer हो सकता है या इस इसको गोले मार कर रखो कि यह ideal आपके options मैंने गोले मार के रखे हुए ठीक है ideal option मैंने आपको underline कर रखे है इस तरह से आपने पहला round किया then comes second round अब second round पे आप क्या करोगे यहाँ पे आप वो 70% sure वाले letter से आपने 40 questions कर लिये हैं ठीक है जी आपका target 75 का अब आपके पास 25 questions और करने वाले हैं तो अब आप वो 70% sure वाले questions पे एक घंटा 15 मिनट के आसपास में time हुआ है अब आप 30 मिनट और लो इस पे और आपने क्या करना है around जो है यहाँ पे 20 से 22 questions जो है attempt करने हैं ठीक है वो 70-75% वाले questions को जो है उठाओ दुबारा और आपने यहाँ पे attempt करना है ठीक है जी चेक करते रहना सासाथ में लिखते रहना है अपने सासाथ में लिखते रहना है लेटर से दुबारा जाता है इसमें आपने वापी साइस के ओपर आपने इसको जो है लेटर से यह answer लगा दिया यह answer लगाया और आपने तीन के साथ एक वन लिग दिया तो आपने तो आपने around 65 questions यहाँ पर कर लिए हैं तो आपको ज्यादा रिस्क नहीं लेना है इसमें है मतलब आपको 75-80 के आसपास में रखना है तो अगर आपका attempt जो है already 75 questions का हो चुका है तो आप यहाँ पर cautious हो जो अगर आपके बास 50-50% वाले कुछ questions है तो उनको देख लो 4-5 questions या 7-8 questions को देखो अभी भी आपके ऐस 15-20 minute का time पड़ा होगा आप इन में जो है 3 या 4 questions और add कर सक होगा आपके negative marking होने का chances बहुत ज्यादा हो जाएंगे तो इसको जो हम लोगों क्या करना है इसको हम लोगों को avoid करना है altogether इसके बाद हम लोग क्या करेंगे अपना अगर आपको लेटर से आपका 65 questions हुए तो अभी भी आपको chance लेने के जुरुत है क्योंकि इसमें अगर गल change के रखे हुए हैं तो थोड़ा और दिमाग लगा होगा और आपना है प्रॉपर जो है सारा पेपर भी पढ़ चुके होंगे सारा चीज़ें दिमाग में दुबारा आ रही होंगी तो here what you'll have to do is we'll have to make sure कि आप 10 से 12 questions करें और आप उपने 75 to 78 वाले mark तक पहुंचें इस तरह से पेपर को अटेम्ट करना है और आप बोलोगे कि यह बहुत लेंथ है हमारा पेपर कंप्रीट नहीं होगा होगा बिल्कुल होगा मॉक्स में आपको यह काम करना था अगर नहीं किया तो एक दो करके देखो यहां पर जो है this is going to help you out और आप वो अपने magic नमरें पहुंच जो गर बहुत अच्छा चांस से आप 100 प्लस स्कोर करोगे और कट आफ से काफी ऊपर रह जाओगे गाइस काफी ऊपर चले जाओगे ठीक है so that is what you have to do ठीक है make sure आप यह कर रहे हो और इस तरह करके जाओगे तो I am definitely sure that you are going to attempt your paper very nicely and you are going to clear your prelims exam also so guys that is it for this particular session I hope you liked it I hope this made sense to you people and I hope आप यह से practice भी करोगे करके देखो senior से पूछोगे वो भी इसी तरह से करते हैं try and practice it and if you can perfect it that is going to help you achieve your prelims examination so guys prelims से पहले और कुछ आपके लिए important interesting session लेके आता रहोंगा जिसमें हम लोग बात करेंगे क्या करना है do's and don'ts के बारे में so that on the next session till then thank you very much and bye bye all the best